जैसे ही आप अपने फ़ोन में यहाँ पे डाटा चालू करते हैं, जैसे मैं यहाँ डाटा चालू कर रहा हूँ, तो हमें इस तरीके से पॉपअप शो होता है नो इंटरनेट, यानी कि ये सीधा सा बोल रहा है आपके फ़ोन में जो सिम पड़ी हुई है airtel, जियो या वी की या बी एस एन एल की, उसमें जो इंटरनेट है वो नहीं है, यानी कि उसमें रिचार्ज है वो ख़त्म हो गया है। इस तरीके से ये दे रहा है पॉपअप। तो आपको देखो यहाँ पे बताऊंगा, अगर आपका रिचार्ज ख़त्म हो गया तो रिचार्ज कीजिए, ठीक है। अगर आपका यहाँ रिचार्ज भी है फिर भी आपको इसी तरीके का पॉपअप शो हो रहा है तो आपको देखो क्या करना है। फिर यहाँ पे आपको इस तरीके से notification panel को खींचना है और यहाँ फ्लाइट मोड पे एक बार क्लिक करना है। फ्लाइट मोड पे क्लिक करेंगे आप, थोड़ा वेट करेंगे, फिर से आपको उस पर क्लिक करना है। फिर आपको देखना है आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुई है कि नहीं हुई है। देखो फिर भी प्रॉब्लम आए तो आपको फिर क्या करना है, अपने फ़ोन का जो पावर बटन होता है जिससे फ़ोन को स्विच ऑफ करते हैं वो दबाना है और फ़ोन को यहाँ से एक बार स्विच ऑफ करके देख लीजिए, ठीक है। फ़ोन को स्विच ऑफ करेंगे और आपको यहाँ पे दो से तीन मिनट बाद फ़ोन को ओपन करना है, खोलना है और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखो फिर भी सॉल्व ना हो तो आपको देखो क्या करना है, फिर यहाँ पे सेटिंग में आपको जाना है। सेटिंग में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे ऊपर एक सर्च बार होता है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डालना है रीसेट, रीसेट, इस तरीके से ऑल सेटिंग, ये आपको ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी सेटिंग को यहाँ से सीधा रीसेट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ अपना पिन डालेंगे और यहाँ से रीसेट कर देंगे। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। और देखो ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है, इसका सीधा सा मतलब यही होता है कि आपके फ़ोन में रिचार्ज ख़त्म हो गया है, ठीक है। और यहाँ पे फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट ना हो, आपके फ़ोन में रिचार्ज हो फिर भी ये प्रॉब्लम आए तो यहाँ पे आपको वन नाइन एट पे कॉल करना है, उनसे बोलना है, ठीक है। तो इसकी मैंने वीडियो बना दी है कि वी के कस्टमर केयर से कैसे बात करें, या फिर बी एस एन एल के कस्टमर केयर से कैसे बात करें, या फिर airtel जियो के कस्टमर केयर से कैसे बात करें। उनकी सभी की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगी। फिलहाल हम इस वीडियो में लेते हैं विदा। जय हिंद।